जीवन मेरा शुब जीवन हो मुहमाया कना कोई बंधन हो सब जीवन से सदा प्यार करूँ सब के दुख को अपना ही समझ सब जीवन से सदा प्यार करूँ फेनाथ करो किर्पा ऐसे जीवन में पर उपकार करूँ फेनाथ करो किर्पा ऐसे जीवन में पर उपकार करो फेनाथ करो किर्पा ऐसे जीवन में पर उपकार करो फेनाथ करो किर्पा ऐसे जीवन में पर उपकार करो सवारत के तज कर भाव सभी परमारत का व्यावहार करूँ सवारत के तज कर भाव सभी परमारत का व्यावार करूँ में पर उपकार करें परमारत का व्यावश सवारत कर हम पर उपकार पर उपकार कर दो जीवन में पर उपकार मुहमदीरा को पीते पीते कई जनम व्यरत मेरे बीते जानम रित ऐसा पिलाओ अब जनम रित ऐसा पिलाओ अब जिससे मैं निज उधार करूं जिससे मैं निज उधार करूं बेनाथ करो किरपा ऐसी जीवन में पर उपकार करूं अबी मान ना मन में आए कभी अबी मान ना मन में आए कभी कज दूँ छल कपट के भाव सबी अब गुण ना रहे कोई जीवन में दूर गुण ना रहे कोई जीवन में सद गुण ही सदा स्विकार करूं जीवन में पर उपकार करूं स्वारत के तज कर भाव सबी पर्मारत का जवहार करूं कर याद प्रभू एहसान तेरे कर याद प्रभू एहसान तेरे धर्म का यह भी एक लक्षन है कि फगवान ने जो क्रपा की है उसका इसमर्ण बनाए रखे उसे याद रखे फूले नहीं उसमें अपने अहम को आगे ना आने दें वालमी की रामाइण में तो सनातन थर्म की परिभाशा ही चार शब्दों में कर दी गए कृतेचे प्रतिकरतव्यम एश्थर्म सनातनह उपकार के प्रति उपकरत भाव क्रतग्यता का भाव यह सनातन थर्म है और सोचो कितने उपकार है भगवान के जीवन मिला कहा से आँख की रोश्णी मिली कहा से वाणी का शब्द मिला कहा से और भी जो मिला लाए नहीं थे ले जाएंगे नहीं यहीं मिला है यहीं के लिए मिला है सब कहां से मिला है किसे मिला है ये विचार करो और उसकी क्रपा के प्रती प्रतग्य रहो कर्याद प्रभू एहसान तेरे विचार के प्रतग्य रहो कर्याद प्रभू एहसान तेरे लगे तुझ में तन मन प्राण मेरे गिंकर बन कर तव चरणों का गिंकर बन कर तव चरणों का सदा तुझे से इतनी पुकार करूं दिनाथ करो किरपा ऐसी दिनाथ करो किरपा ऐसी जीवन में पर उपकार करूं स्वारत के तज कर भाव सभी स्वारत के तज कर भाव सभी पर्मारत का ब्यवहार करूं सद गुण ही सदा स्विकार करूं तो सब जीवों से सदा प्यार करूं करूं